कलमान खार ने करवा दिया है दिगविजे और अविनाश के बीच में उन्हीं के सामने एक टास्क करवाना भी चाहिए, पता तो चले, आखिरकार इन लोगों को भी क्लारिटी जो है वो मिले, हाला कि जो भी सब चीज़े की हैं, वो दिगविजे ने की हैं, दिगविजे यहा आपकी नजर में वो सही हो सकता है, मेरी नजर में आविनाश सही है, भाई इस घर में जो लोग अपना स्टैंड लेते हैं और अपनों का स्टैंड लेते हैं, उनकी ही वैलियो होती है, और यहाँ बर भी रिविव करने वाली मैं हूँ और मैं भी एकदम डंके की चोट पे जिसका स्टैंड लेना होता है, उसका स्टैंड लेती हूँ, चाहे कोई गलत है, चाहे सही है, मुझे जो लगता है, मैं उसके बारे में आप लोगों को बताती हूँ, आप लोगों को पता ही है, इतने सालों से जो है, आप लोग मुझे रिविव करते होई देख रहे हैं, चंद लोगों को तो पता होगा, हाला कि हर साल कोई नएने लोग आते रहते हैं, तो अब जो है, एक दुश्मनी और दोस्त का टास्क जो है, इन दोनों के बीच में करवाया गया है, कि भई बताईए कि कौन किसका दुश्मन है, कौन किसका दोस्त है, अगर देखा जाए, तो बगगा जो है, वो अविनाश का, इस तरीके से जो है, वो दोस्त बनते होए दिखाए देंगे, पर कुछ लोग मुझे ऐसा लगता है, कि यहां पर इसे टास्क में भी कनफ्यूज होंगे, क्योंकि इविन शिल्पा भी कनफ्यूज होगी, कि भई ना तो मैं दोस्त भी किस को नहीं मानती हूं, अपना दुश्मन भी किसी को नहीं मानती हूं, मैं क्या करूं, पर तास तो करना पड़ेगा, हाला कि क्या आप लोग पूरी लिस्ट बना के मुझे बता सकती है, कि कौन किसका दोस्त है, कौन किसका दुश्मन है, दिगविजे और अविनाश का कमेंट सिकंदर वो भी आने वाले हैं और यहां पर वीकेंड के वार पे काफ़ सरी कंटेस्टेंट के बारे में तो बात होगी पर जादतर बात जो है ईशा आलस विवियन अविनाश के बारे में होने वाली है उनकी ग्रुप और उनकी फ्रेंड्शिप को लेके होने वाली है और काफ से जदा सपोर्ट Alice को करने वाले हैं संदीप क्योंकि वो उनकी दोस्त है ऐसा सब चीज़े जो है सुनने के लिए मिल रही है पर ये कंफर्म नहीं है कि संदीप सिकंदर क्या दिखाई देंगे क्या इशा कि मम्मी जो है वो आई है बोला जा रहा है कि ये लोग सेटपी आई ह हैं और ऐसी चीज़े हो रही है पर कंफर्मेशन अभी तक कुछ नहीं है इसी के साथ ना लेते हूं जाज़त नमस्कार